नमस्कार, मैं तिथि दानी जन सरोकार मंच के लिए कुछ कविताएँ साझा कर रही हूँ। उम्मीद है कि श्रोताओं को पसंद आएगी। मेरी पहली कविता का शीर्षक है, जी भरकर किया प्रेम। जब वह लड़की पहली बार साइकिल चलाती है बिना गिरे तो संतुलन की भाषा पल भर में समझने वाली ऐसी लड़की से मैं प्रेम करती हूँ। जब वह लड़की पहली बार लाल फलों को अपने बचपन की कटोरी में लेकर माँ से कहती है कि ये देखो, मैंने बनाए थे इनके चित्र और ये तो सचमुच निकल आए बाहर। तो ऐसा बोलते हुए उसके होंठ अनारी रस में भीग जाते हैं और कल्पना की कॉपी पर बिखरने के लिए सुर्ख रंगों में होड़ लग जाती है। उस पल जी भर कर किया मैंने उसे प्रेम। आखिर लड़की ने सृजन और प्रकृति का गुणसूत्र पहचान लिया था। जब खिलौना टूटने पर रोई बिलख कर वह तो आया मुझे उस पर सबसे ज़्यादा लाड़। लड़की ने टूटने की परिभाषा समझ ली थी। जब पहली बार उसने आईने पर अपना प्रतिबिंब देखकर लगाई उस पर बिंदी तो मेरे मन में उसके प्रेम के लिए सीमा न बची। वह जान गई थी, सारी सृष्टि दो भौहों के बीच लिए फिरती है, अनंत विश्वों की संचालक एक स्त्री। फिर एक दिन मेरा प्रेम और जंगली प्रपात एक हो गए। उस लड़की ने पहली बार चलना सीखा और पैर मेरे जूतों में डालते हुए वह डगमगाई नहीं। अंततः पीढ़ियों का दायित्व संभालने की निपुणता स्वयं सुरक्षा कवच में रहने से आती है। जूतों में छिपे हैं भविष्य की सुरक्षा के अर्थ, यह जान लिया उसने दो वर्ष की उम्र में। मेरी अगली कविता का शीर्षक है, पुनर्जन्म एक रहस्य। विजीवन उसकी आँखों में तैरती मछलियाँ थे। कभी किसी दिन औचक उनके गलफड़े इस बालक की जिह्वा पर आ जाते थे। उसकी जिद का स्थायी पता दूध पीने से इनकार था। मम्मी की आँखों में नवजात की दुनिया देखने की कौतूहल भरी आर्द्रता थी।
उनके कान में कुछ वाक्यों का नगाड़ा निरंतर आरती कर रहा था। मुझे अपने बच्चों से मिलना है। मुझे जाना है रूस। पूरा करना है मुझे अपना नॉवेल। ले चलो मुझे वहाँ, नहीं तो छोड़ दो मुझे अकेला। अब मम्मी मानने लगी हैं कुछ अविश्वसनीय और पारलौकिक अस्तित्व की अनश्वरता को। लेकिन वह बेटे को सनसनीखेज खबर बनने से रोकना चाहती हैं। बेटे के लिए बना बचत बैंक खाता पुनर्जन्म की कथाओं में उत्पन्न रुचि की परिणति है। गुजिश्ता दिनों के अवचेतन की थैली फट पड़ी है। निकाल ली है उसने वह युक्ति जो उसके बेटे के शैशव काल को रोक ले एक बूढ़ा दरख्त बनने से। क्योंकि उसे पता है, चार साल की उम्र में स्कूल में नहीं पढ़ाया जाता विश्व का भूगोल और नहीं सिखाई जाती साहित्यिक शब्दावली। मेरी अगली कविता का शीर्षक है, लिखो। लिखो लिखो जैसे सड़कों पर फेरारी लिखती है गति। लिखो कि कंठ को गर्मी में शरबती करार मिले। लिखो कि उत्साह को चांदनी का सौम्य प्रकाश और कागज़ को रंगीन चरित्रों का साथ मिले। लिखो समझ कर कि तुम्हारी उंगलियों में नमक से है प्राण और कलम की नोक में परमात्मा का अथक रथ। लिखो लिखो कि बन जाओ लेखक जब कोई अंदर से प्रखर आवाज़ लगाए। लिखो कि निर्झर से शीतल हो तुम्हारे सुख और दुख। लिखो जब जब रिक्तता से भरा हो मन और आत्मा और आत्मा रिक्त होना चाहे लबालब होकर। लिखो लिखो जब भी धिक्कारा जाए तुम्हें कहकर कि नहीं हो सकता तुमसे ये न वो। लिखो, तुम ही हो खिवैया और नाव भी तुम्ही ने लकड़ी काटकर है बनाई। लिखो लिखो जब भी लगे कि क्या क्या है असंभव और संभाव्य। लिखो कि तुम्हारे भविष्य के शामियाने में लगना है असंख्य चमचमाते अवसरों का मेला।
अगली कविता बहुत ही छोटी सी है। इसका शीर्षक है ईश्वर। कहाँ रहता है ईश्वर? हे ईश्वर, तुम कहाँ हो? जब कहते हैं हम, अवचेतन के नन्हे पौधों की कोमल पत्तियाँ तोड़कर कितने प्रश्नों की हमने बनाई होती है तरकारी। तुम्हें अलग अलग नैवेद्य लगाने की चाहत लिए नौकाओं पर सवार गहरे समुद्र में मछलियाँ ढूंढते हैं। हम ये उम्मीद लिए जाते हैं कि मिलेगी कोई जलपरी, हम पूछेंगे तुम्हारा स्थायी पता। हम ये उम्मीद लिए जाते हैं कि मिलेगी कोई जलपरी, हम पूछेंगे तुम्हारा स्थायी पता। मिलती है वह। मिलती है वह गोधूली बेला के सूरज की बिंदी लगाए और उसका शीश झुक जाता है और उसका शीश झुक जाता है। धन्यवाद।